Hello students and welcome to Epic Education. तो बच्चों आज हम शुरुआत करने वाले नए टॉपिक है विच इज KINEMATICS. Now KINEMATICS क्या है सर? तो KINEMATICS को समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा mechanics को। एंड एक और बात, KINEMATICS सर एक बहुत ही मजेदार चीज है। काइनेमेटिक को एक टूल की तरह समझो, ठीक है, डबल एज स्वॉर्ड समझे हो, नाम सुने कभी double edge sword? Double edge sword क्या होता है बच्चों, जिसके अगर तुम प्रॉपरली यूज करते हो तो it can be the most lethal weapon, और अगर तुमने उसको गलत यूज किया तो तुम्हारे ऊपर ही आकर के खराब कर जाएगा, ठीक है। So that is your kinematics, your double edge sword. अगर तुमने इसको अच्छे से पढ़ लिया तो बच्चों आगे का जो mechanics है ना वो तुम्हारा ऐसे निकलेगा, लेकिन अगर तुमने KINEMATICS खराब कर लिया तो आगे हो जाएगी बहुत सारी दिक्कतें, ठीक है। तो मेक श्योर कि KINEMATICS का लेक्चर को हम लोग बहुत अच्छे से अटेंड करें, बहुत प्यार से अटेंड करें, बहुत तमीज से अच्छे साथ साथ चलते रहें, क्वेश्चंस बनाते रहें, ठीक है। चलो ये सब बातें अलग हुई, बात करते हैं KINEMATICS होता क्या है ये तो बताइए सर, बाद में हम लोग देखेंगे कितना इंपॉर्टेंट है, क्या करना क्या नहीं करना। तो सर KINEMATICS को पढ़ने से पहले ना हमें समझना पड़ेगा उसके ऊपर उसके जो पापा हैं, उसके पापा है mechanics, उनको। तो अगर तुम mechanics को समझ जाओगे तो तुम KINEMATICS अपने आप समझ जाओगे। पहले हम लोग बात करते हैं mechanics की। Sir what exactly is mechanics? ये mechanics हम लोग बार बार सुनते आते हैं, राइट। कभी सर हम लोग स्कूल में मतलब mechanics 1 mechanics 2 बुक्स आ रहे हैं, इनफैक्ट mechanics के ऊपर एक पूरी इंजीनियरिंग ब्रांच खोल रखी है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग। ये चल क्या रहा मैकेनिक, हो क्या रहा मैकेनिकल, व्हाट इज mechanics? तो mechanics बच्चों क्या है, mechanics is a branch of physics, ठीक है। क्या है वो? एक फिजिक्स का ब्रांच है। फिजिक्स के बहुत सारे ब्रांच है, जैसा कि हमने फिजिकल वर्ल्ड में पढ़ा था क्लासिकल एंड मॉडर्न। क्लासिकल में mechanics, थर्मोडायनेमिक्स, ऑप्टिक्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ये सब आ जाता है। मॉडर्न में तुम्हारा जो डुअल नेचर ऑफ पार्टिकल्स पढ़ते हैं। तो ये सब तो ठीक है सर। अब mechanics में ऐसा खास क्या है? ठीक है, it's a branch of physics. बच्चों खास ऐसा है ना कि mechanics जो है वो हमें हेल्प करता है डील करने में किसी मोशन ऑफ अ बॉडी के बारे में, ठीक है। कोई बॉडी अगर मूव कर रहा है स्पेस और टाइम में, स्पेस और टाइम के अकॉर्डिंगली मूव बॉडी का मोशन, बॉडी का पोजीशन चेंज होगा, that is what motion, right. Motion क्या है यार, तुम अपने किसी पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में अगर तुम अपना स्पेस, अपना कोऑर्डिनेट चेंज कर जाओ किसी frame of reference, frame, what is frame of reference, ये सब बातें हमने वेक्टर्स में पढ़ा रखी है। इनफैक्ट तुमको distance, displacement, vector, velocity and speed, ये सब कंसेप्ट सिखाया हुआ हमने वेक्टर में। जिन्होंने अटेंड नहीं किया बच्चों, बहुत अच्छा लेक्चर्स थे, पूरे प्लेलिस्ट है यार। इनफैक्ट JEE और NEET के क्वेश्चंस भी है, सारी चीजें लिंक इन डिस्क्रिप्शन तुमको मिल जाएगी पूरी प्लेलिस्ट। साथ साथ BASIC MATHEMATICS का भी प्लेलिस्ट मिल जाएगा जो तुमको यूज हेल्प करेगा आगे के लिए। चलो फिलहाल उसको पॉज करते हैं। सर बात करते हैं इस चीज की कि अभी आप बता रहे थे सर KINEMATICS और mechanics की बात करते हैं। Mechanics जो है वो स्पेस और टाइम में हेल्प करता है मोशन को स्टडी करने में। स्पेस टाइम क्या है sir, it's basically frame of reference बच्चों। दिस इज योर ओरिजिन, ये सब हमने पढ़ा हुआ है। This is our x axis, this is y axis and this is z axis, ठीक है। तो ये हो गया पर्टिकुलरली स्पेस। अगर मैं मान लूं स्पेस और टाइम की, तो लेट्स से कि बॉडी का हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं S represents the displacement of body और टी रिप्रेजेंट द टाइम। तो ये हम लोग क्या स्टडी कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर दो टाइम के बीच में बॉडी कैसा बिहेव कर रहा है। लेट्स से कि बॉडी इस तरीके से मूव कर रहा था, तो बॉडी डिस्प्लेस हुआ बच्चों, देखो वाई एक्सिस में चेंज आया, जब एक्स एक्सिस में चेंज आया तो इसका मतलब सर बॉडी जैसे जैसे एक्स एक्सिस में चेंज आ रहा है, वाई एक्सिस में चेंज आया, जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है, बॉडी की पोजीशन चेंज हो रही है, यानी कि बॉडी मूव कर रहा है। That is what motion is about, ठीक है। एक मोशन क्या हो गया सर, स्पेस में घूमना, बट यहाँ टाइम, टाइम यहाँ हमें नहीं पता, टाइम नहीं पता कब हो रहा सर ये मूवमेंट, कभी भी दिखा सकता, हो सकता है तुम एक पोजीशन की बात कर दो, यहाँ पोजीशन वेक्टर दिखा सकते थे। What is this, this is our frame of reference, बता रखे ये सब बातें। फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है, जहां से हम लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं चीजों को ना। फ्रेम ये तो ठीक है सर, बट ये जो है this is actually what mechanics is all about. Mechanics हम लोग को डील करने में हेल्प करता है motion of a body in a space time coordinate, ठीक है। तो इस डेफिनेशन को लिख लेंगे हम लोग साथ में, चलो इसको लिखेंगे वो तो है ठीक है, but what is kinematics then sir, ठीक है mechanics हम लोग समझ गए, पापा को समझ गए, व्हाट अबाउट बेटा, व्हाट एग्जैक्टली इज मैकेनिक kinematics, ये सब हम लोग लिखेंगे, परेशान नहीं हो सर। KINEMATICS की बात करें तो kinematics is a branch of mechanics itself. Physics का ब्रांच mechanics, mechanics का ब्रांच KINEMATICS. Mechanics के दो ब्रांच है basically, one is kinematics and second is dynamics. Now kinematics क्या है सर, KINEMATICS वो ब्रांच है फिजिक्स का, mechanics का ना। Mechanics का ब्रांच है तो तुम एक चीज समझ चुके हो सर, मोशन से डील करने वाला, लेकिन KINEMATICS बोलता है कि हमको सिर्फ मोशन से मतलब है, हमें भैया मतलब नहीं है तुम कहां से ला रहे हो मोशन को, ठीक है। Basically it does not care about the cause of motion, what it cares about is the कि मोशन हो रहा है, right. All it cares about is कि मोशन होता रहे। It does not care about कि कहां से आ रहा, क्या कॉज हो रहा, स्टॉप क्यों हो रहा, चल क्यों रहा, nothing, it does not care about it, ठीक है। But what about dynamics, dynamics care about the cause of motion, ठीक है ना। Mechanics, mechanics के दो branch, dynamics and kinematics. Dynamics क्या बोलता है सर, हमको कॉज से मतलब है, क्यों रुका क्यों चला, ये बोलता है हमको इससे मतलब नहीं, हमको सिर्फ बताइए कि चल क्यों रहा है, कि मतलब चल कैसे रहा, ठीक है, क्या मोशन हो रहा है और हो रहा तो कितनी तेजी से हो रहा है, कितना acceleration से हो रहा है, कितना मोशन हुआ है, ये सब बातों को KINEMATICS हैंडल करता। तो हमारा, हमारा जो नए टॉपिक होगा this is completely going to be kinematics, यानी हम लोग को कॉज से मतलब नहीं है, कॉज को पीछे छोड़ाना। अभी सिर्फ फोकस इतना होगा कि मोशन, बॉडी पे मोशन, बॉडी पे फोकस करोगे और सिर्फ फोकस इतना करोगे कि बॉडी एक्चुअली में मूव कितना कर रहा है, right. This is all kinematics is about, ठीक है। तो KINEMATICS शुरुआत करेंगे हम लोग 1D मोशन से, फिर हम लोग चलेंगे रिलेटिव मोशन पे, रिलेटिव के बाद 2D मोशन आएगा, एंड 2D के बाद बच्चों आएगा प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है। तो this is all motion in 1D and motion 2D, this all are part of kinematics itself, ठीक है। इसके बाद हम लोग पूरा डायनामिक्स ही डायनामिक्स है, उसमें डायनामिक्स KINEMATICS मिल जाते हैं, ठीक है। फिलहाल बात करते हैं KINEMATICS की, बातें बहुत हो गई सर, कुछ लिखा दो तो लिखो यार। सबसे पहले mechanics, ठीक है, जो हम लोगों ने इतनी देर अभी रामायण पढ़ी है उसको लिख लेते हैं। What exactly is mechanics sir? Mechanics is a branch of, it is a branch of physics which deals with motion of a particle, particle बोलो या बॉडी बोलो, in a, in a space time coordinate. अभी जस्ट हम लोगों ने बोला था ये बात, ठीक है। This is what mechanics. Mechanics का सर mechanics क्या, it's a branch of physics which deals with the motion of a particle slash body in a space time coordinate. Now बात करते हैं mechanics kinematics से सर। तो mechanics को फर्दर हमने कैसे डिवाइड किया बच्चों? Mechanics was further divided as number one branch इसका kinematics, जो हम लोग को अभी पढ़ना है, right. And what is the second branch of mechanics? It is dynamics, ठीक है। What is kinematics and what is dynamics sir? What exactly is kinematics and what is dynamics? चलो बात करते हैं सर kinematics एंड dynamics. Kinematics के बारे में हम लोगों ने भी क्या पढ़ा था बच्चों, जस्ट बताया तुम्हें, deals with motion without cause. What is dynamics? Deals with the cause of motion. उल्टा है उसका, कॉज ऑफ मोशन इसको मैटर करता है, उसका उधर उसको कोई दिक्कत नहीं है, कहां से भी आ रहा हूं, ठीक है। दिस इज योर बेसिक, एकदम बेसिक डेफिनेशन, ठीक है। What exactly is mechanics, what is kinematics and what is dynamics, branches of mechanics, ठीक है। यहाँ हम लोग का एक पार्ट हम लोग का बेसिक्स जो हम लोग को समझना था, what exactly is mechanics, dynamics and kinematics, हम लोग समझ लिया। अब हम लोग बात करेंगे kinematics के अंदर घुस जाएंगे। अब यहाँ तक हम लोग का सर इंट्रोडक्शन पार्ट खत्म हो गया। अब हम लोग चलते हैं kinematics होता क्या, kinematics के चीजें क्या क्या, kinematics होता क्या तो समझ गए sir, what is motion without cause, ठीक है, deals with the motion without cause. ना kinematics के अंदर क्या क्या चीजें पढ़नी है, ठीक है, क्या क्या चीजें होती है वो हम लोग देखेंगे। इसको जल्दी से कर लो नोट, चलते हैं नेक्स्ट पार्ट। राइट, तो चलते हैं फर्दर kinematics की तरफ। kinematics में बच्चों हम लोगों ने एक बात ऑलरेडी तुम्हें बता दी मैंने इंट्रोडक्शन में, kinematics में सर हमें तीन पार्ट पढ़ना, which is motion in one dimension, second relative and third is 2D, right. तो सबसे पहले बात करते हैं सर motion in one dimension की। पहला वन देख लेंगे सर, वन समझ में आ गया तो रिलेटिव भी समझ लेंगे और 2D भी समझ लेंगे। Motion in, in one dimension, इसका दूसरा नाम क्या है, straight line, motion straight line भी कहते हैं इसको, ऑलराइट। तीसरा नाम भी है सर इसका, which is rectilinear motion, ऑलराइट, तो ये हम लोग का नेक्स्ट पार्ट है ना। MOTION IN STRAIGHT LINE बोलो, 1D बोलो, रेक्टिलिनियर, यूजुअली हम लोग 1D ही बोलना प्रेफर करते हैं या STRAIGHT LINE। सर इसके, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर बेसिकली तुमको नाम ही बता रहा है बच्चा कि वन डायमेंशन में जो भी काम हो रहा है, यानी कि स्पेस, स्पेस टाइम कोऑर्डिनेट जो है, मोशन जो हो रहा है वो इधर या तो एक्स एक्सिस में ही होता जा रहा है या वाई एक्सिस में ही होता जा रहा है या जेड एक्सिस में होता जा रहा है, ठीक है। तो it's a straight line motion, one dimension का यूज हो रहा है। हम लोग अभी सिर्फ सिंगल डायमेंशन की बात करेंगे, टू डायमेंशन में नहीं उतरेंगे यहाँ पर, ठीक है, वेरी क्लियर। तो इससे रिलेटेड पहले कुछ टर्म्स देख लेते हैं सर, उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे। सर तो टर्म्स जो इसके सबसे फेमस टर्म्स है जो हम लोग को जानने हैं, सबसे पहला distance. Now we all know what exactly is distance, ठीक है, बताने की जरूरत नहीं है। Second is displacement, third is speed, fourth is velocity. ये सब चीजें हमने वेक्टर में डिस्कस कर ली है, बट यहां भी करेंगे, चिंता नहीं करो। Distance, displacement, speed, velocity, acceleration and the last one is jerk, ठीक है। ये सब किसका पार्ट है बच्चा? KINEMATICS का। KINEMATICS का ये टर्म तुमको 2D में मिलेंगे, रिलेटिव में भी और 1D में भी, ठीक है। तो this is actually the part, ये सब हम लोग उसके अंदर का समझ लो कि एक तरीके का हम लोग स्पेसिफिक डिटेल्स में जा रहे हैं KINEMATICS का, ठीक है। What is specific detail sir? उसको हम लोग क्या कहते थे? रिडक्शनिज्म। बेसिकली फिजिकल वर्ल्ड अगर तुम लोग ने पढ़ा हो तो वहां पर हमने पढ़ाया था रिडक्शनिज्म, विच इज एक बड़े कंसेप्ट को उठा के उसके छोटे, उसके अंदर के छोटे छोटे कंसेप्ट को स्टडी करना। तो kinematics is a bigger concept here and these are the smaller concept जिसको हम लोग पढ़ेंगे, जिसके थ्रू हम लोग KINEMATICS को पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों बात करते हैं सबसे पहले DISTANCE की। व्हाट इज DISTANCE? DISTANCE क्या हो जाता है सर? DISTANCE इज एक्चुअली जितना भी पाथ जो तुम ट्रेवल कर रहे हो in a given time interval, that is your distance, actual path जो तुम ट्रेवल करते हो, ठीक है। What exactly is displacement? Displacement is sir जो शॉर्टेस्ट पाथ ट्रेवल हो रहा है in that same given time interval, ठीक है, उसी टाइम इंटरवल में इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में, ये मेंशन करना बहुत जरूरी है। In the same time interval the shortest distance travel between the initial and final position is called displacement, ठीक है। अदरवाइज सिर्फ शॉर्टेस्ट पाथ बोल दोगे तो it will be a mistake. Third is speed. Speed क्या हो जाता है बच्चों? Speed is distance by time, very simple, बचपन का डेफिनेशन है, बचपन का प्यार। What is velocity? Velocity is displacement upon time. अभी DISTANCE था उसका काउंटर पार्ट आ गया velocity. ये scalar vector, scalar vector. Acceleration की बात करें बच्चों, this is change in velocity per unit time interval. जो भी गिवन टाइम इंटरवल में चेंज इन velocity है, ठीक है, change in velocity is your acceleration. And jerk is also like acceleration, but एक बहुत छोटे टाइम इंटरवल में जब होगा ये काम, that is your jerk part, ठीक है। इस पे अभी हम लोग को इतना फोकस नहीं करना, ये इंपैक्ट वगैरह जब पढ़ेंगे आगे तब हम लोग को फोकस आएगा। मेन जो फोकस रहेगा हमारा इस चैप्टर में वो इन पांचों टर्म पर रहेगा, 1 2 3 4।
चार, पांच, ठीक है, इन पांचों पे फोकस रहेगा। तो सर इनको जो हमने बोला इसको लिख भी लेते हैं तो ज्यादा बेहतर रहेगा, है ना, लिखना जरूरी हो जाता है बच्चों को। सबसे पहले बात करते हैं DISTANCE की। What is distance? Actual, actual path travelled by the body in a given time interval. देखो ये बोलना जरूरी है, नहीं जरूरी होता तो मैं छोड़ देता। Travel by a body, actual path, जो इंपॉर्टेंट बात यहां पर है जो तुमको ध्यान रखनी है, that is actual path in a given time interval, ठीक है, फिक्स टाइम इंटरवल की बात हो रही है। What is displacement sir? Displacement is shortest path, shortest path travelled या covered in the same time interval between initial. देखो बिटवीन लिखने का ये भी तरीका होता है, कभी बी स्लैश डब्ल्यू देखो तो ऐसा नहीं कि तुम सोच में लग जाओ नया कोई टर्म आ गया। Between initial and final position, ठीक है क्या, ये चीज मेंशन करना जरूरी है। What is speed sir? Speed के बारे में तो बच्चा तुमको पता, speed क्या यार, it is distance upon time, ठीक है। What is velocity? Displacement upon time, ठीक है। What is acceleration? Acceleration की बात करेंगे सर, acceleration क्या हो जाता है हमारा, it is change in velocity. देखो चेंज बोलना जरूरी है, change in velocity in a given, in a given time interval, ठीक है। This is the definition of distance, displacement, speed, velocity and acceleration. इसके अलावा तुमको दो टर्म और मिल सकते हैं, दो टर्म जो मिलेंगे तुम्हें वो क्या, ये भी देख लो, ठीक है। तो यहां हम लोग टर्मिनोलॉजी ऑफ KINEMATICS पढ़ रहे हैं। क्या हो रहा है ये सब, ये क्या पढ़ रहे हैं हम लोग बच्चों, this is called terminology of kinematic. Terminology मतलब जो जो टर्म्स होंगे उससे हम लोग इंट्रोडक्शन ले रहे हैं क्या क्या चीजें आ सकती है। जो बाकी दो चीजें तुम्हें पढ़नी है, that is average speed and the next is average velocity.
ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत मजेदार कंसेप्ट है ना। एवरेज speed क्या हो जाता है? यूजुअली हम लोग सोचते हैं मान लो चार speed दिया, एवरेज किसी क्वांटिटी कैसे लेते हो बच्चों, ये सबको पता है। लेट्स से अगर मैं तुमको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, एक एग्जांपल है, लेट्स से कि तुम्हारे पास, अम, तुम्हारे क्लास में चार बच्चे हैं, एक का वेट है 40, एक का 60, 80 एंड अगेन 40। अभी मैंने तुमसे कहा कि इन चारों का एवरेज वेट कितना, तो तुम क्या करोगे, सबको ऐड कर दोगे बाई 4 कर दोगे, यानी टोटल बाई टोटल नंबर जितने, जितना सबका sum by total number of participant जो भी बात हो रही है, मतलब यहाँ बच्चे हैं तो बच्चों की, वहाँ speed है तो speed की, ठीक है। तो बच्चे क्या सोचते हैं कि सर एवरेज तो ऐसे लेते हैं, ठीक है एवरेज ऐसे ही लेते हैं, लेकिन एवरेज speed भी कैसे ही लेते हैं? नहीं सर यहाँ गलत हो जाएगा, तो सुन लो, average speed is a very special, थोड़ा मजेदार कंसेप्ट है, हट के कह सकते हैं इसको, ठीक है, इट्स अ हटके कंसेप्ट। हटके इसीलिए सर कि इसका जो डेफिनेशन है वो क्या हो जाता है बच्चों, it is total distance, total distance by total time. And what is average velocity sir? It is net. ये तुमको पढ़ा रखा है एक्चुअली, ये सब हमने वेक्टर में ऑलरेडी कवर कर चुका है, ठीक है, तुम चाहो तो वहां पर भी देख सकते हो, बट कोई बात नहीं, हम लोग फिर से कवर कर रहे हैं। Net displacement upon total time, ठीक है, this is your average velocity. चलो एक बार फिर से देख लेते हैं सारी कंसेप्ट को, उसके बाद चलेंगे आगे, ठीक है। सबसे पहले सर व्हाट इज distance, जो भी तुम एक्चुअली पाथ ट्रेवल करो, इसको अभी हम लोग, अभी हम लोग सिर्फ डेफिनेशन में देखें बच्चा, इसको अभी हम लोग ग्राफ में देखें, ग्राफ में देखोगे तो और मजा आएगा, ठीक है, चीजों को विजुअलाइज करने में ज्यादा मजा आता है, ठीक है। तो actual distance, actual path travel by body in given time interval, actual path जितना जो भी पाथ तुम ट्रेवल कर रहे हो। अब देखो बेस्ट एग्जाम्पल, हमने तुमसे कहा कि तुम अपने कान को पकड़ो हाथों से, तो कुछ बच्चे ऐसे पकड़ेंगे, कुछ बच्चे बाबा रामदेव के सपोर्टर ऐसे पकड़ेंगे, right. Now this is your shortest तरीका पकड़ने का, एंड दैट इज योर जबरदस्ती वाला। अब ऐसे पकड़ो, ऐसे योगा करके पकड़ो, ऐसे डांस करके पकड़ो, तो दैट इज तुम पकड़ तो कहाँ नहीं रहे हो, तुम इनिशियल से फाइनल जा रहे हो, this is your initial position, तुम फाइनली यहाँ पहुंच रहे हो, लेकिन कैसे पहुंच रहे हो ये क्या मैटर करेगा, दिस इज योर distance, ठीक है, तुम कैसे पहुंच रहे हो, दिस इज योर distance. तुम इनिशियल से फाइनल पहुंच गए, दैट इज योर displacement, सिंपल और शॉर्टेस्ट लैंग्वेज। displacement क्या है, जो तुम एक्चुअली पाथ ट्रेवल कर रहे हो, जो तुम एक्चुअल में घूम घूम के जा रहे हो। displacement क्या कहता है सर, हमें इससे मतलब नहीं कि तुम कितने तरीके से जा सकते हो, हमें इससे मतलब है कि तुम सबसे जल्दी, यानी सबसे जल्दी भी नहीं, सबसे छोटा पाथ कौन सा ट्रेवल करते हो। जल्दी बोलना इज गलत, जल्दी बोलना इज गलत। हमारा क्वेश्चन, हमारा टर्म क्या होगा, सबसे शॉर्टेस्ट पाथ जो है इस इनिशियल से फाइनल पोजीशन का उसी टाइम इंटरवल में कैसे ट्रेवल कर सकते हैं, दैट इज योर displacement, ठीक है। What is speed? Speed is simply distance upon time, ये चीज हम लोग ने पढ़ रखी है, it's a scalar quantity. What is distance? Distance is, चलो ये भी मेंशन कर देते हैं, ठीक है। सो स्केल, स्केलर को एस से रिप्रेजेंट करेंगे, वेक्टर को वी से।
Vector acceleration is a velocity vector quantity, ठीक है। तो बेटा ये स्केलर है, ये वेक्टर है। Again speed is scalar but velocity is vector. Now velocity क्या, displacement अपॉन टाइम। तो सर speed और velocity में डिफरेंस क्या है? speed बच्चों ऐसा चीज है ना, speed हमें सिर्फ इतना बताता है कि हम कितना टोटल distance ट्रैवल कर रहे हैं और कितने टाइम में कर रहे हैं, ठीक है। बट डिस्प्ले velocity की बात करें तो उसको इससे मतलब नहीं कि तुम कितना distance ट्रैवल किए, तुम कितना चले, उसको इससे मतलब इनफैक्ट कि तुम इनिशियली कहाँ थे, फाइनल कहाँ पहुंचे और कितने टाइम में पहुंचे हो, ठीक है। उसको कोई मतलब नहीं कि तुम पांच किलोमीटर आगे गए, पांच किलोमीटर। इसको सबसे बेहतर तरीका समझने का, देखो सपोज करो कि तुम्हारा घर से तुम्हारा स्कूल है दो किलोमीटर दूर, तुम अपने घर से स्कूल गए, स्कूल से वापस आ गए, टोटल distance तुमने कितना ट्रैवल किया पता, चार kilometre. This is your distance. अब मैं अगर तुमसे बोलूं कि तुम टोटल, तुम घर से स्कूल गए, स्कूल से वापस घर आ गए, तुमने टोटल displacement कितना किया अपने घर से, दैट इज जीरो, कुछ नहीं किया यार, तुम जहां गए वापस वहीं आ गए। तो अगर कुछ speed की बात करूं तो कुछ speed आएगा, तुम कितना किसी speed से चले होगे, किसी speed से वापस आए होगे, that is your total distance upon total time कर दूं तो क्या मिल जाएगा हमें, average speed, right. But what if sir अगर मैं तुमसे पूछा what is average velocity, average velocity बोलेगा सर कि आप यहां से वहां गए, वहां से यहां गए, टोटल displacement, नेट displacement आपका कितना हुआ, जीरो। टाइम कितना भी लगाते रहो आप, कोई मतलब ही नहीं है, एवरेज velocity इज जीरो। समझ में आया क्या? तो ये हो गया हमारे बेसिक टर्मिनोलॉजी ऑफ KINEMATICS जो हम लोग को आगे मिलने वाले और जिससे हम लोग को आगे हम लोग को आइडिया होना चाहिए कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। इसको जल्दी से नोट कर लो, थोड़ा देखते हैं फिगर्स में और समझने की और कोशिश करते हैं distance और displacement के बीच का फर्क, ठीक है। कुछ डायग्राम्स, कुछ ग्राफ्स, कुछ कुछ फिगर्स देखते हैं, उससे हम लोग और बेहतर समझेंगे। इसको जल्दी से नोट कर लो। Now that we have read what is distance, displacement, velocity, speed and acceleration, तो before going into the diagrams बच्चों, एक क्वेश्चन है मेरा आपसे, मैं चाहता हूं आप उसको सोचो और आंसर करने की कोशिश करो। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चा। तुम्हें चूज करना एक ऑप्शन, मैं चार ऑप्शन लिख रहा हूं यहां पर, ठीक है। Option A, distance is greater than equals to displacement, ठीक है। ऑप्शन बी सेज ये उल्टा है सर, सेम केस बट उल्टा। सी सेज कि दोनों हमेशा बराबर होंगे, एंड डी सेज हमसे ना हो पाएगा, ठीक। तो चार ऑप्शन दिए थे तुम्हारे सामने, देखो क्या कह रहा है। फर्स्ट सेज कि distance is always greater than equal to displacement. इसका मतलब तो पता सबको, बता रखे BASIC MATHEMATICS। इसका मतलब क्या है, distance is always greater than equal to displacement. Second बात करें, distance is less than equal to displacement, ठीक है। सेकंड ऑप्शन क्या कहता है कि distance जो है वो displacement से छोटा भी हो सकता है और बराबर भी। फर्स्ट का मतलब क्या, distance displacement से हमेशा बड़ा भी हो सकता है या फिर बराबर भी। थर्ड ऑप्शन कहता है कि distance और displacement हमेशा बराबर होंगे। चौथा कहता है कि तुमसे हो ही नहीं पाएगा, रहने दो भाई।
तो इसका क्या आंसर होना चाहिए, खुद सोचो एक बार पॉज करके। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, तुम लोगों ने पढ़ लिया what is distance, what is displacement. इसके बाद हम लोग चलेंगे जो हम लोग को ग्राफ में चलना, राइट। तो जरा सोचो sir, what exactly is distance, उसका डेफिनेशन याद करने की कोशिश करो। Distance is actual path travelled in from initial position to final position, actual path travel in a given time interval. अभी तुमको एकदम सिंपल सा एग्जांपल एक दिखाया था मैं कि सर ये हाथ है, ये हमारा इनिशियल पोजीशन है, राइट। हमने कहा अपने कान को पकड़ो, राइट कान को, ठीक है। दिस इज एक तरीका ये हुआ, एक तरीका हुआ, ठीक, दोनों में कान पकड़ रहे हम लोग। ये क्या था बच्चों, shortest path, distance, displacement, and what was this, displacement. Displacement में कह ही रहे हैं जबकि शॉर्टेस्ट पाथ है, तो कैसे वो हो सकता है कि वो displacement से बड़ा हो जाए? ये ऑप्शन तो सर हो ही नहीं सकता, समझ रहे हो, पॉसिबल ही नहीं है। जब कह रहे कि शॉर्टेस्ट पाथ है तो उससे बड़ा तो नहीं हो सकता, बरा, या तो बराबर होगा या distance बड़ा होगा। ये चौथा भी हमसे गलत है क्योंकि हमसे हो पाएगा सर। बात करते हैं फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन की। नाउ distance और displacement के हमेशा बराबर होंगे। अभी जस्ट देखा यार, नहीं है बराबर, distance ज्यादा था, displacement कम था। सबसे छोटा जो सबसे बड़ा displacement का वैल्यू होगा वो क्या हो सकता है, distance के बराबर हो जाए। जब distance भी यही हो जाए और displacement, मतलब तुम एक ही तरीके से कान को पकड़ रहे हो, दैट इज योर वही, that is the case when distance and displacement will be equal, otherwise distance हमेशा बड़ा होने वाला displacement से, ठीक है। तो एक बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन था, आई होप सबका बन गया होगा एंड ये चीज समझ गए हो आप लोग कंसेप्ट, क्योंकि हमने बता दिया था डेफिनेशन के वक्त ही और वेक्टर्स में भी समझा रखा है इन सब चीजों को। तो चलो अब चलते हैं, इसको डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं what exactly is distance and displacement, थोड़ा और क्लैरिटी लेते हैं इस टॉपिक पर। तो बच्चों सपोज करो कि हमें जाना था ए से बी तक, this is your A and this is B. अभी मैं तुमसे पूछूं कि यहाँ ए से बी तक तुम कैसे कैसे पहुंच सकते हो, तुम एक पाथ तो बड़ा मजे का बोलोगे सर ये लो पहुंच गए। मैं बोलूंगा और भी कोई तरीका भाई, तो तुम बोलोगे सर ये लो। क्या और भी कोई तरीका है? ये लो ना सर। और भी, हाँ सर इन्फानाइट तरीके हैं, कैसे बना दो यार। तो बोलेगा सर फिर इसका मतलब इसमें करे क्या हम लोग? तो करना कुछ नहीं, तुम्हें सिर्फ मैं, मेरा क्वेश्चन तुमसे इतना कि इसमें ये देख लो, ये distance और displacement को हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ नहीं। एक सिंपल सा बेसिक डायग्राम से distance और displacement को समझने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद हम लोग कैलकुलेशन वाले पार्ट एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि कैसे distance या displacement को कैलकुलेट करते हैं। अभी हमारा मकसद वो नहीं है कैलकुलेशन, अभी हमारा मकसद है समझना डायग्राम के थ्रू। तो दिस इज योर, अब इसमें मैं तुमसे अगर पूछूं, देखो पाथ का नाम दे देते हैं हम लोग, चलो this is one, this is two and this is three. मैं तुमसे पूछूं कि बच्चा अगर वन टू थ्री में displacement तुमसे पूछूं कौन सा, तो तुम क्या बोलोगे? फट से आंसर करोगे sir path two represents your displacement. And what about path one and path three? Sir path one and path three represent your, what does this represent? Displacement.
And what does path one and two, one and three represents? बोलो बच्चों, distance. तो सर क्या पार्ट टू distance नहीं है? है ना, distance वो भी है, बट उसका बेटर वे में कहने का तरीका क्या है? DISPLACEMENT, ठीक है। DISPLACEMENT क्यों है सर? क्योंकि ये शॉर्टेस्ट distance है, ठीक है, शॉर्टेस्ट distance ही तो है यार, फाइनली है तो distance ही ना, distance से नहीं जाओगे, but this is your proper distance, ये distance है लेकिन साथ साथ displacement बेस पे जो मेजोरिटी जो हावी हो रहा है, जिसमें डोमिनेंट पार्ट है, that is displacement. Now displacement is a vector quantity, ये चीज भूल मत जाना तुम distance के चक्कर में, ठीक है। शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट करते करते ये मत भूल जाना displacement is a vector quantity, and displacement निकालना समझा रखे, ये सब चीजें बता रखे तुम्हें कि सर अगर सपोज करो ये चीज़ें वेक्टर में बहुत अच्छे से समझा रखा था तुम्हें कि ये स्पेस टाइम कोऑर्डिनेट है, स्पेस है अभी, स्पेस स्पेशियल कोऑर्डिनेट्स एक्सिस है। लेट्स से कि ये हमारा एक पॉइंट है और ये हमारा पॉइंट है, this is your R one, this is R two, ठीक है। तो sir this is your displacement, मान लो ये इनिशियल पोजीशन था, ये फाइनल पोजीशन था, बॉडी स्पेस में यहाँ था और यहाँ चला गया थोड़े टाइम बाद, तो इसका DISPLACEMENT आर कितना हो जाता है बच्चों, R two minus R one. ये चीजें सीख सकते हो, ठीक है। कैसे आता है sir? Triangle law of vector addition, R one plus R करोगे तो आर टू मिलेगा, देखो तो ट्राइंगल लॉ से R one plus R two is to R, तो आर को R one plus R two, देखो क्या क्या हमने, कुछ नहीं, simple R one R one plus R करोगे तो क्या मिल जाएगा तुमको, आर टू। तो हमने क्या किया, खाली इधर उधर कर दिया, इसको उधर भेज दिया, बस खत्म हो गई कहानी, यहाँ मिल गए हम लोग, यहाँ पहुंच गए। समझ में क्या? तो this is represent your displacement vector. Basically displacement का दूसरा डेफिनेशन क्या sir? Difference between the initial position and final position. Position मतलब position vectors, initial position vector and final position vector के बीच का difference, right. So this is also definition of displacement. ये हमने वेक्टर्स में पढ़ा रखा था, ये हमने अभी KINEMATICS में देख लिया, राइट। तो चलो अब मेरा एक क्वेश्चन है तुमसे, बहुत ही सिंपल सा। इमेजिन करो इसी इसी का एक मॉडिफिकेशन करते हम लोग। लेट्स से कि हमारे पास ए और बी दो पॉइंट्स है, एक बॉडी मूव किया पहले पाथ वन से और दूसरा पाथ टू से, ए से बी जाना था, दो तरीके से मूव करके चला गया। Now path two is a straight line तुमको दिख रहा है, and path one is a semi circular line, semi circle बना रहा है। अगर मैं तो, और मान लो इस सेमी सर्कल का जो रेड, ये सेंटर है और उसका रेडियस जो है दिस इज योर आर। अगर मेरा तुमसे क्वेश्चन है, अगर मैं तुमसे पूछूं कि DISTANCE कितना बच्चों और DISPLACEMENT कितना ट्रेवल किया ए से बी जाने में पार्टिकल ने, तो तुम क्या बोलोगे? पॉज करके इसको सोचो। सर पहला क्वेश्चन, सबसे पहले मुझे ये बता दो DISPLACEMENT कितना होगा। सी इजी चीज है, DISPLACEMENT कितना हो जाएगा सर? तो बेसिकली सर DISPLACEMENT में क्या करते हैं हम लोग, फाइनल माइनस इनिशियल पोजीशन। मान लो स्पेस से कहीं पोजीशन था यहाँ पर उसका, ये बी था, ये ए था। एक और बात इंपॉर्टेंट वापस से याद दिला रहा हूँ, वेक्टर में जो पढ़ा था, DISPLACEMENT सर, DISPLACEMENT को फर्क नहीं पड़ता फ्रेम ऑफ रेफरेंस से, पोजीशन वेक्टर को पड़ता है, DISPLACEMENT को नहीं पड़ता। ये चीज अगर देखनी हो प्लेलिस्ट नीचे तैयार है, वहां पर जाओगे देखोगे सब कुछ पढ़ाया हुआ है।
तो displacement vector does not care about frame of reference. तुम यहाँ फ्रेम ऑफ रेफरेंस ले जाओ, यहाँ ले जाओ, फर्क नहीं पड़ने वाला, आउटकम फाइनल वही आएगा। इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ, लिख लेना इस बात को, वेक्टर्स में पढ़ा रखा, वहाँ जाकर के देख सकते हो, वरना तुम साइड में एक जगह कहीं नीचे में लिख लो, displacement vector is independent of, is independent of frame of reference, does not matter, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर लेट्स से कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, तो यहाँ से पोजीशन वेक्टर इसका बेटा क्या हो जाएगा, दिस माइनस दिस, यानी बेसिकली तुमको ये माइनस ये करना। व्हाट इज दिस distance, ये distance कितना, अगर ये आर है तो ये भी आर है, ये भी आर है, तो व्हाट इज योर displacement, displacement कितना हो जाएगा ए से बी के बीच में? हम लोग का displacement क्या था, shortest path, this is the shortest straight line, कुछ नहीं हो सकता इससे छोटा। व्हाट इज द displacement, बोलो, टू आर बोल सकता हूं मैं, मैग्नीट्यूड की बात करना। Distance कितना हो जाएगा बच्चा, distance कितना हो जाएगा, distance है टू आर भी होगा, बट पाथ वन का distance कितना होगा, ठीक है। ये मतलब नहीं है कि यार ए बी में ये displacement जो distance नहीं है, distance तो ये भी है ना, distance है स्केलर क्वांटिटी, इसका ये मतलब थोड़ी कि distance नहीं है सभी के बीच में। दिस इज, अब तुमसे, लेकिन अब मैं क्वेश्चन को घुमा दूँगा तब जरूर ऐसा कर सकता हूं, मैं घुमा करके अगर मैं पूछने का तरीका बदल दूँ तब जरूर हो जाएगा कि ये distance नहीं होगा, ये displacement रह जाएगा। देखो कैसे, देखो क्वेश्चन को कैसे घुमाया जाता है, ये चीज समझो, ठीक है, यही चीज समझना तुम्हें। तो अगर मैं तुमसे बोलूँगा कि पाथ ए बी एक बॉडी था, वो ए से स्टार्ट किया और पाथ वन से ट्रेवल करता हुआ पाथ बी तक गया, सुनना डिफरेंस। अभी मैंने क्या कहा था कि दोनों पाथ से एक एक बार ट्रेवल करके चला गया, तब कोई दिक्कत नहीं है, दोनों डिस, डिस, ये दोनों क्या है, distance है, लेकिन displacement इतना। अब मेरा क्वेश्चन है कि बच्चा बॉडी जो था वो पाथ ए से, पाथ वन से ए से बी चला गया, इस पाथ को भूल जाओ, इसी पाथ से गया बस। अब मैं तुमसे पूछूँगा displacement कितना, तो displacement अभी भी टू आर है sir, why, because initial minus final position vector does not depend on frame of reference, उसको सिर्फ शॉर्टेस्ट distance से मतलब है, line connecting final initial position, shortest distance. Now what about distance, अभी पार्ट टू नहीं है हमारे सामने, क्वेश्चन फिर से सुन लो, पाथ सिर्फ वन से ही ट्रेवल कर गया। नाउ distance क्या कहता है, actual path travel, what is actual path travel, this is ये पूरा कितना, what is the circumference of semi circle, पूरा सर्कल का टू पाई आर, तो हाफ सर्कल का यार बोलो बोलो बोलो, it is pi into r, that is your distance. समझ में आया क्या अभी क्यों ऐसा हुआ सर? सुनो, ये पाथ एक ही पाथ से गया बस, इस पाथ से गया नहीं है, तब तुमको कंफ्यूजन नहीं होगा। कॉपी में कुछ इस तरीके से बनाना, दिस इज योर सेंटर, ये आर है। अभी जो बॉडी था वो सिर्फ पाथ वन से ट्रेवल करता हुआ ए से गया, बी तक पहुँच गया। ये ए बी लाइन हमने सिर्फ कनेक्ट किया डायग्राम के लिए, एक्चुअल पाथ यही था इस बॉडी का, सर्कुलर पाथ में गया था। DISPLACEMENT अभी भी क्या रहने वाला, यही रहने वाला, उसको फर्क नहीं पड़ता। Distance चेंज होकर के पाई आर हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया क्या? इसको जल्दी से कर लो कॉपी, कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं, इस बार तुम खुद कैलकुलेट करोगे, एक हमने तुम्हें दिखा दिया बिल्कुल बेसिक से, ठीक है। और राइट बच्चों, तो फर्स्ट क्वेश्चन जो आपको करना है वो आपके सामने है। सपोज करो कि एक पार्टिकल है जो सर्कल, सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, राइट, ठीक है, एक पार्टिकल है जो सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, this is the centre of circle. अभी उसका है ना स्टार्टिंग पोजीशन यहाँ था, यहां से उसने स्टार्ट किया मूव करना, ठीक है। इसका रेडियस कितना सर्कल का, आर। अभी वो मूव करता करता यहां पर चला गया बी पे, ठीक है। नो, जो सेंटर के साथ उसने जो एंगल बनाया है, जो बन, एंगल सबटेंड किया है सेंटर के साथ ए से बी जाने में, दैट इज थीटा, ठीक है। फिर से सुन लो एकदम आराम से। स्टार्टिंग पोजीशन था ए, यहां से वो सर्कुलर पाथ में ट्रेवल कर रहा था, ठीक है। बी तक जाकर के रुक गया। बी तक जाने में जो सेंटर में उसने एंगल बनाया ए से बी तक जाने में, दैट इज थीटा। रेडियस इस सर्कुलर पाथ का आर है। तुमसे क्वेश्चन ये है कि इसका distance कितना ट्रेवल किया इसने और कितना displacement हुआ ए से बी जाने में, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, what is the distance travel by this body and what is the displacement travel by this body. देखो प्योरली मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, कुछ फिजिक्स नहीं लगाना तुमको। फिजिक्स सिर्फ इतना लगाना कि distance is shortest distance, यानी कि display sorry displacement is shortest distance which is A से बी के बीच में जो स्ट्रेट लाइन कनेक्ट होगा that will be your displacement, और जो एक्चुअल सर्कुलर पाथ है दैट इज योर distance. ये चीज तुम इससे पहले भी समझ चुके हो, ठीक है, इतनी कोई बड़ी बात है नहीं। इतना ही फिजिक्स है, बाकी तुम्हारा मैथ्स है, मैथ्स का नॉलेज तुम्हारा सर्कुलर का कैसा है उसके बेसिस पे क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो BASIC MATHEMATICS जिन्होंने नहीं पढ़ा, जाकर के प्लेलिस्ट में लेक्चर का दिया हुआ डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो, पढ़ सकते हो, वहां पर सब चीज हमने सीखी हुई है। तो बात करते हैं बेसिकली बच्चों आर थीटा। चलो तुम लोग पॉज करके आई होप बना लियोगे, जिन्होंने नहीं बनाया बोर्ड पे देखेंगे। सर सबसे पहले distance की बात करते हैं। इस पोर्शन को मैं काट के बड़ा कर दूं, किसी को दर्द तो नहीं होगा, ठीक है। This is our theta, this is centre, this is theta. अभी यहां से स्टार्ट किया बॉडी एंड यहां पर जाकर के रुक गया। सर distance कितना ट्रेवल किया, तो ये बात बच्चों सर्कुलर प्रॉपर्टी क्या कहती है, the arc, arc of circle, length of arc, length of arc कितना हो जाता है बच्चों, length of an arc is given by r into theta. R क्या है वहां पर, रेडियस, इंटू थीटा मतलब जितना एंगल वो सबटेंड किया, जितना आर्क का थीटा सबटेंड हुआ। एक बात जो इंपॉर्टेंट है यहाँ, ये थीटा होगा वो रेडियन में रखेंगे, इस बात को गलती से भी भूल मत जाना तुम, वरना क्वेश्चन हो जाएगा तुम्हारा गलत, ठीक है। डिग्री रेडियन ये सब पता तुमको कन्वर्ट कैसे करते हैं, सब चीजें पढ़ा रखी BASIC MATHEMATICS trigonometry lecture 1 radian और डिग्री के बारे में ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा रहा हूं। तो आर और थीटा यानी कि सर distance अगर मैं आपसे पूछूं, distance travel by the body to travel from A से B is nothing but arc of length of arc which is r theta. तो ये हमारा क्या निकल के आ गया बच्चों, distance between actual distance travel by body, this is the distance travel by travel by body. Sir ये तो आ गया। What about displacement sir, what about displacement sir, what exactly is displacement? Displacement is nothing but the straight line, shortest path between A and B. This is the shortest path between A and B. ये पाथ को अगर तुम जरा गौर से देखो तो क्या ये तुम्हें दिख रहा है कि ये path is a straight line होगा भी सर, displacement है। चलो इस पाथ की बात करते हैं, अब इसको भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, दिस डज नॉट एग्जिस्ट। अब ये कहानी हमारे सामने, सर अब क्या करें? तो देखो बच्चा कि इन सर्कल की प्रॉपर्टी है, सर्कल की प्रॉपर्टी है कि अगर तुम सर्कल से डालते हो परपेंडिकुलर, ठीक है, किसी कॉर्ड पे, इसको क्या बोलते हैं, एबी से कॉर्ड। अगर तुम किसी कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डालते हो तो वो इन दोनों एंगल को बाइसेक्ट करता है और दोनों साइड को बाइसेक्ट करता है, ठीक है। तो अगर ये थीटा सर, तो ये कितना हो जाएगा, theta by two, theta by two, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहां तक। चलो सर अब इस ट्रायंगल को एक बार और बड़ा करके देख लेते हैं। इट्स अ ट्रायंगल, अब STRAIGHT LINE है सब कुछ यहाँ पर। थोड़ा सा मैं अपसाइड डाउन कर रहा ट्रायंगल को और देख रहे हैं हम लोग प्रॉपरली कि हो क्या रहा। This is your O, this is your R जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर था, this is theta by two, again theta by two, ठीक है, this is A and this is B, ये आर है, ये आर है, ठीक है। चलो ये आर नहीं है बच्चा, ये आर नहीं है, ठीक है, this is not R. R क्या था, ये आर और ये आर। ये देखो जो सर्कल के टच करेगा सर्कमफेरेंस पे वही आर होगा, ये तो आर है नहीं, ये कॉर्ड को टच कर रहा है, राइट। चलो हमें क्या चाहिए सर, हमें चाहिए length of A B. What about length of A B sir, कैसे निकलेगा? अगेन बच्चों ट्रिग्नोमेट्री का लेक्चर्स वेक्टर सब में पढ़ा रखा है ये बात। आर के साथ जो सटा हुआ एंगल होता है दैट इज योर, अगर मैं इसका नाम दे दूं लेट्स से पी, तो what is, what is OP? OP is overpowered, नहीं नहीं नहीं, OP is R cos, R cos theta by two. पता है ये बात सबको, जो कनेक्टेड एंगल होता है वो चला जाता है। What about AP sir? AP is R sine theta by two, मानते हो, theta by two. Sir but AP नहीं चाहिए ना हमको, क्या चाहिए, एपी प्लस पीबी, एंड ये तुमको पहले बता दिया कि ये बर-, बराबर में बाइसेक्ट करता है, तो अगर बराबर करता है सर एपी यही पीबी हो जाएगा। Then what is AB? AB is nothing but two times of AP, यानी two R sine theta by two. Sir आ गया क्या? तो यही तुमको चाहिए था, AB is our displacement. तो what is the displacement, what is the displacement of the body? Two R sine theta by two. Very simple, सिर्फ मैथ था यार, कुछ भी नहीं करना था, कुछ भी नहीं करना था, लिटरली बेसिक मैथ्स था। बेसिक मैथ्स तो मैं पढ़ा रखा, लेक्चर में जा करके देखोगे, आई होप कि उसकी जरूरत भी नहीं पड़नी चाहिए तुम्हें, मतलब ये नाइन टेंथ में तुम लोग, हम लोग इतना मैथ्स, इतना सर्कल तो पढ़ करके आ ही जाते हैं जिंदगी भर, सर पीछा नहीं छोड़ता वो, hence proved, hence proved, L H S, R H S, इतनी कहानी तो सीख ही ली होगी तुमने, राइट। तो बेसिकली करना क्या था यार, आर तो हमें पता था, ये distance ये था, ये distance हमको पता सर आर साइन थीटा हो जाता है, टू आर साइन थीटा कर दिया, आंसर आ गया। So this is the displacement r theta and this is the displacement two r sin theta by two. This is the distance, this is the displacement. अब देखो बच्चों में यहाँ पर होता क्या ना कि यहाँ पर ये हमने पढ़ लिया जनरल केस, और तुमको मैंने बहुत बार बता रखा है बात लेक्चर्स में कि जनरल केस अगर तुमने समझ गया तो general case gives you a concept, तुम्हारे पास कंसेप्ट आ गया तो एप्लीकेशन अपने आप तुम उड़ा लोगे। एप्लीकेशन बड़ी चीज नहीं है, कंसेप्ट बड़ी चीज है। कंसेप्ट सीख लिया, एप्लीकेशन करना यार, एप्लीकेशन क्या होगा। तो अब तुमसे क्वेश्चन में कभी कह देगा कि मान लो 90 डिग्री चला, लेट्स से थीटा इज 90, थीटा दिया हुआ 90 डिग्री, मतलब थीटा 90 का मतलब क्या पहले ये बताओ तो। जब थीटा 90 होगा तो क्या तुमको दिख रहा है, क्या तुम्हें दिख रहा है कि सर्कल कुछ इस तरीके का होगा? ये क्या है? Quarter circle, half circle, one by fourth of a circle, half circle sorry quarter circle which is one by fourth of a circle. Theta 90 हो गया, 90 मतलब पाई बाई टू, distance कितना हो गया आर इंटू, बोलो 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 बोलो, अभी तुम खुद जवाब दोगे, देखोगे कि मजाक चल रहा है, तुमने कंसेप्ट सीख लिया तो मजाक हो गया जिंदगी। R into what is theta, total theta होता टू पाई, वन बाई फोर्थ कितना हो जाएगा पाई बाई टू। चलो सर DISPLACEMENT भी बता दो, व्हाट इज DISPLACEMENT? थीटा कितना बेटा 90, 90 बाई टू इज 45, साइन 45 इज, बोलो बोलो बोलो, तुम बोलोगे अब कुछ नहीं बोलना मुझे। Sine what is theta 90, 90 by two is 45, what is sine 45 बच्चा वन बाई रूट टू, हटाओ इसको, हटाओ, देखना ही नहीं मुझे इसकी शक्ल। What is this R root two R, खत्म कहानी। समझे कि अभी मैं कोई भी एंगल दे दूं तुमको, थीटा मतलब 90 छोड़ो 120 दे दूं, निकाल सकते हो। एक काम करो, कॉपी में 120 के लिए निकालो DISTANCE, DISTANCE और DISPLACEMENT कितना होगा, और मुझे आंसर में कमेंट में आंसर करना, ठीक है। आई होप समझ में आ गया। देखो जनरल केस समझाती सब खत्म है यार। जनरल केस में करना क्या था बेसिकली सर, हमने एक सर्कल बनाया, हमको बोला कि थीटा एंगल सबटेंड किया, इसको भूल जाओ, थीटा एंगल सबटेंड किया तो कितना, कितना DISTANCE और कितना DISPLACEMENT होगा। हमने क्या किया सर, उसको जूम करके पहले तो आउट कर दिया, सारी कहानी वही करेंगे हम लोग, छोटे कहानी में नहीं, बड़े बड़े देखेंगे पिक्चर, बड़ा कर दिया। अब हमको पता सर DISTANCE तो बहुत ही ईजी था, simply length of arc which is R theta, theta in radian, बोलना नहीं। DISPLACEMENT में सर चक्कर था, DISPLACEMENT निकालना थोड़ा दिक्कत था, तो हमने सर्कल की प्रॉपर्टी यूज कर दिया। यार कॉर्ड दिख रहा था तुमको, A B is the chord, ये तो सबको पता DISPLACEMENT होगा क्या, shortest distance between initial and final position with straight line. तुमको पता चल गया कॉर्ड है, कॉर्ड को हम लोग को एक प्रॉपर्टी पता कि सेंटर से अगर हम लोग परपेंडिकुलर डालेंगे तो it will bisect the angle as well as the chord into equal halves. तो सर ये थीटा तो ये theta by two, theta by two, अगर ये ए बी तो A B by two, A B by two, बस फिर तो मैथमेटिक्स है, सिंपल सॉल्यूशन था, एकदम ईजी, फट से बन गया। समझ में आया क्या? तो इसको जल्दी से कर लो कॉपी, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एंड भूलना नहीं, 120 के लिए जरूर फाइंड करो और पता करो, आंसर में कमेंट में लिखना जरूर, ठीक है। ऑलराइट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे सामने था बच्चों, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा अच्छा, थोड़ा सा, हाँ ठीक है। देखो क्वेश्चन क्या कहता है, सपोज करो तुम्हारे पास एक डिस्क, ठीक है, और ये डिस्क जो है ये इस रोड पे लगा रखा तुमने, ठीक है, ये स्मूथ सरफेस है, यहाँ पर ये डिस्क आराम से मस्त रोल करता हुआ जा रहा। बचपन में खेले हो ना ये सब गुड़काने वाला काम, ऐसे सर्कुलर चीज जहां जो मिलती थी बॉल वॉल सब गुड़का देते थे, राइट। अभी तुमने इसको, ये डिस्क है तुम्हारा, ये सेंटर है डिस्क का, मान लो ओ, तुमने इस डिस्क पे ऊपर में एक पॉइंट मार्क कर दिया ए, इस पॉइंट को तुमने मार्क कर दिया। क्वेश्चन ये बच्चा कि जब ये डिस्क पूरी तरीके से रोटेट हो जाएगा, पहला क्वेश्चन थोड़ा इजी है सुनना, जब ये डिस्क पूरी तरीके से रोटेट हो जाएगा सर, जब ये डिस्क पूरी तरीके से रोटेट हो जाएगा तब, तब displacement कितना होगा और distance कितना होगा पॉइंट ए का। तुमने पॉइंट ए को मार्क कर रखा तो तुमको पता चलेगा, मार्क नहीं करते तो समझ में नहीं आता क्या घूम रहा है, लेकिन हमने तुमने उसमें काला टीका लगा दिया, ठीक है, नजर ना लगे। अभी नजर तो ठीक है, लगे नहीं लगे, फिजिक्स जरूर लग गया उसमें, फिजिक्स ये लग गया सर। बोला कि इसका distance और displacement कितना होगा जब ये पूरी तरीके से रोल कर जाएगा। देखो बच्चा, जब ये रोल कर रहा कुछ इस तरीके से रोल हो रहा, राइट। अब ये रोल होता होता कैसे जाएगा, ऐसे देखो, ऐसे ऐसे आगे बढ़ेगा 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 बढ़ेगा। सपोज करो यहां पर आकर के ये पूरा पूरा distance ट्रेवल कर लिया, एक रोटेशन पूरा कर लिया इसने, एक रोटेशन पूरा कर लिया। जब एक रोटेशन पूरा हो जाएगा बच्चा तो ये दिख, दिख कैसा होगा ये बता सकते हो? पॉइंट ए कहां पर होगा? ये पूरी तरीके से जब रोटेट करके यहां पर आ जाएगा तो वापस पॉइंट ए जहां पर था वहीं पहुंच जाएगा। इसी को तो कंप्लीट रोटेशन कहते हैं। मतलब सर जो पॉइंट ए जहां पहले था वहीं पॉइंट ए वापस पहुंच गया, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन ये था सर कि ये चला तो गया, सब कुछ हो गया, समझ में भी आ गया, मैं हो गया, but what about sir distance और displacement? क्या ये displacement उतना ही है जितना था इसका? नहीं सर, नहीं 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 नहीं, देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सुनो, गलत कंफ्यूज मत करना, ये खड़ा खड़ा नहीं घूम रहा बच्चों, ये आगे बढ़ के घूम रहा है। देखो एक तो ये घूमना हुआ, एक ये घूमना हुआ, ये रोटेट प्लस ट्रांसलेट दोनों कर रहा है, मतलब घूमता भी जा रहा है और आगे भी बढ़ता जा रहा है, राइट। अगर सिर्फ स्लाइड कर जाता तो तो बात ही खत्म थी, और सिर्फ खड़े खड़े घूम लेता तो भी बात खत्म थी। यहां स्लाइड भी हो रही है और घूम भी रहा है, तो displacement जीरो मत बता देना कि ए ऊपर था और ए ऊपर ही चला गया। अबे ये distance कुछ ये भी तो चीज है, समझ रहे हो, ये भी तो ट्रेवल किया, तो कितना ट्रेवल किया। तो एक बात बताओ यार, एक सर्कल कितना ट्रेवल कर सकता है? अगर इस सर्कल का सपोज करो ये वायर है, इसको मैं खोल के रख दूं तो यहां से यहां जाने में कितना distance जा सकता है? जितना इसका सरकमफेरेंस का लेंथ है, ये वायर कितना चलेगा भाई, जितना इसका लेंथ है उसी में ना एक रोटेशन पूरा करेगा, जितना पूरा लेंथ खुल गया मतलब एक रोटेशन हो गया उसका। यानी कि ये जो जितना distance ट्रेवल किया होगा sir, this distance is nothing but circumference of circle which is 2 pi r, ठीक है। अरे बोलो ठीक है, समझ में आ रहा है सर? अच्छा displacement और distance की बात करें, देखो distance कितना ट्रेवल किया उसने, यहां से यहां तक एक रोटेशन, एक रोटेशन में कितना घूमेगा, 2 पाई आर। displacement ए पॉइंट का कितना हुआ, 2 पाई आर, सब कुछ बराबर है। ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था सर, सिंपल आंसर हो जाएगा 2 पाई आर। मेरा क्वेश्चन अब तुमसे ये है कि अगर इसने हाफ ही रोटेट किया बच्चों, अभी गेम चेंजर क्या हो गया, इसने हाफ रोटेट किया, ठीक है, ये सर्कल था तुम्हारा, हाफ रोटेशन किया, हाफ रोटेशन होगा बच्चा, तो ये पॉइंट कहां पर आ जाएगा घूम करके आधा, यानी पॉइंट ए यहां पहुंच गया। This is your complete rotation, full rotation, ये this is your half rotation. ये थोड़ा इंटरेस्टिंग करना बना देता केस को। तो क्वेश्चन ये है कि हाफ रोटेशन होगा तब DISPLACEMENT कितना हुआ होगा, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, जब हाफ रोटेशन किया ये डिस्क अपने पोर्शन से तो ए का DISPLACEMENT कितना हुआ होगा, ठीक है। तो सर कैसे निकालोगे? सबसे पहली चीज सर DISPLACEMENT होता क्या, shortest distance between initial position and final position in given time interval. Sir shortest distance निकालना जरूरी है। शॉर्टेस्ट DISTANCE कितना हो जाएगा बच्चों, देखो तो shortest distance nothing but a straight line, ये straight line is the shortest distance, यही है तुम्हारा DISPLACEMENT. लेट्स से इसका नाम ए डैश दे देते हैं फिलहाल, है तो ये ए ही, बट इसको कह रहे ए डैश है, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन नहीं हो। तो हमारा जो लेंथ है A A dash, this is nothing but the displacement in half rotation. अभी तुमको सिर्फ मैथ्स लगाना, DISPLACEMENT इन हाफ रोटेशन, सिर्फ मैथ लगाना, मैथ्स भी क्या लगाना, तुमको पता करना है कितना होगा। तो एक बात बताओ यार, ये पूरा DISTANCE टू पाई आर है तो ये DISTANCE कितना होगा, दिस इज पाई आर। तो अब कुछ बच्चे फटाक से एक ऑप्शन जरूर पहला ही ऑप्शन देगा पाई आर, और वो टिक मार के आ जाएंगे और उनका हो जाएगा आंसर गलत। क्यों हो जाएगा? अबे तुम देखो ये, ये नहीं पूछ रहे कितना DISTANCE ट्रेवल किया, DISTANCE ये two pi r, sorry distance ये इस पॉइंट से इस पॉइंट तक टू पाई आर आया, व्हील, व्हील या फिर डिस्क बोलो, ये हाफ रोटेशन में टू पाई, पाई आर मूव किया यहां से यहां तक, दिस DISTANCE. बट तुमको निकालना है क्या, तुमको निकालना है displacement of position A, position A का पॉइंट का DISPLACEMENT कितना हुआ। तो पोजीशन ए पहले यहां पर था बच्चा एंड अब यहां पर है, तो एक्चुअली ये पाथ है ना बच्चा, ये नहीं है, ये पाथ है। समझ में आ रहा है क्या? तो ये पाथ कितना हो जाएगा, this is your two R, this is two R, this is pi R, तो टोटल पाथ ए डैश कितना हो जाएगा बोलो? पाइथागोरस थ्योरम यार, रूट अंडर टू आर का स्क्वायर प्लस पाई आर का स्क्वायर। समझ में आया क्या? दैट इज योर DISPLACEMENT. ठीक है, समझ में आ रहा है? देखो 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 फिर से एकदम बिल्कुल बेसिक से समझो। सबसे पहले बात करते हैं फुल रोटेशन की। सर ए पॉइंट से वापस ए पॉइंट पर चला गया, ठीक है, जाने दो सर। बात करते हैं कितना DISTANCE ट्रेवल किया गया, DISPLACEMENT. सर तो ये टोटल कितना चलेगा एक रोटेशन में? टू पाई आर, जितना उसका सरकमफेरेंस यार उतना ही तो वायर खुलेगा। तुम एक काम करो, वायर बांध दो इसमें और इसको चला दो, एक, एक बार सिर्फ लपेटो और खोल दो, तो कितना चलेगा? जितना उसका सरकमफेरेंस होगा उतना ही खुलेगा ना यार, उसके बाद कहां से खुलेगा? तो मतलब कि इसका सरकमफेरेंस अगर रेडियस आ रहा है तो टू पाई आर सरकमफेरेंस है, दैट इज योर DISTANCE, इतना DISTANCE वो मूव करके वापस से वहीं पहुंच गया, तो DISPLACEMENT भी उतना ही हो जाएगा, two pi r, very simple.
समझ में आ रहा है DISPLACEMENT कितना हुआ ये पोजीशन का? टू पाई आर, बहुत simple sir. What about, what about sir जब हाफ रोटेशन होगा तब DISPLACEMENT कितना होगा? क्वेश्चन ये था कि हाफ रोटेशन में DISPLACEMENT कितना होगा। तो बच्चों हाफ रोटेशन में पॉइंट ए ऊपर से नीचे आ चुका, देखो यहाँ ऊपर से ऊपर था तो हमने STRAIGHT LINE ले लिया, एकदम सीधा सीधा straight line, right, straight line ले लिया और एकदम बिल्कुल ए पॉइंट से ए पॉइंट को टच करा दिया बड़े आराम से। यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत है सर, यहाँ ऐसा स्लैंट है, इज नॉट एकदम straight straight, this is slant straight, मतलब STRAIGHT LINE तो है but it is a slant line, this is not altitude perpendicular type का, पैरेलल नहीं है ये इसके, ये स्लैंट जा रहा है ना। ए डैश हमको फाइंड करना बेसिकली ये लेंथ, क्योंकि DISPLACEMENT का फॉर्मूला क्या है सर, इनिशियल और फाइनल पोजीशन को मिला दो, जो शॉर्टेस्ट DISTANCE बनेगा, जो STRAIGHT LINE मिलेगा, दैट इज योर DISPLACEMENT। तो हमें ये सब पता सर कि ये, ये, ये लेंथ चाहिए, ये लेंथ मिलेगा कैसे? तो यार अगर ये पूरा पाई टू पाई आर है तो इसका हाफ कितना होगा, पाई आर, एकदम simple, this is R, this is R, this is two R, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा दिया सर, टू आर इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर इक्वल्स टू इसका स्क्वायर, या फिर इसका this is equals to root under इसका स्क्वायर प्लस उसका स्क्वायर, एकदम सिंपल। थोड़ा सा ट्रिकी था, ट्रिकी क्या था, मैथ्स लगाना था और थोड़ा सोचना था, तुमको विजुअलाइज करना था। ये प्रॉपर फिजिक्स का सवाल था, ठीक है, this is a physics question. Maths इसमें छोटा सा था पाइथागोरस थ्योरम, इसमें फिजिक्स ज्यादा था। फिजिक्स ये था कि तुमको ये समझना था कि हाफ रोटेशन में कितना खुलेगा, कहाँ पहुंचेगा, विजुअलाइज करना था बेसिकली बच्चों। तो आई होप सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन करोगे तुम, उसके बाद हम लोग ले लेंगे यहाँ से ब्रेक, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है बच्चों, इमेजिन करो this is your x axis, this is y axis and this is z axis. ये क्यूब है, क्यूबॉइड नहीं, क्यूब। क्यूब क्या होता है, जिसका सारे लेंथ बराबर, यानी ये ए है तो ये भी ए है और ये भी ए है। समझ में आ रहा है क्या? लेंथ की बात करते, छोड़ो भी, वेक्टर नहीं है। This is A, this is A and this is also A, ठीक है। क्वेश्चन ये था कि एक बॉडी यहां से स्टार्ट करता है ए से और पहुंच जाता है यहां बी तक। ये बी कौन सा साइड है, समझ में आ रहा है क्या? क्यूब, क्यूबॉइड, क्यूब, क्यूब जो रखा हुआ है उसका अगर ये पोजीशन जो है ना यहां से ए है तो ये, ये वाला लाइन नहीं है बी। देखो बेटा कंफ्यूज नहीं करना, ये चीज नहीं है बी, मतलब उसका डायरेक्ट डायगोनल नहीं है, अंदर तिरछा जाता है सबसे कॉर्नर मोस्ट पॉइंट है, सबसे कॉर्नर मोस्ट पॉइंट, ठीक है। मतलब कि अगर तुम रूम के एक छोर को उठाओ तो उसको डायरेक्ट नहीं मिलाना, तुमको पूरा कॉर्नर में आते जाना, ठीक है। समझ में आ रहा है? थ्री डी फिगर है, ऐसे जा रहा है, ये चीज नहीं है, ठीक है, ये चीज नहीं है, don't confuse it with this one. ये डायगोनल की बात नहीं हो रही है, क्यूब के जो सबसे लंबा जो डायगोनल है, क्यूब का जो डायगोनल है उसकी बात हो रही है, राइट। तो तुमको निकालना है ए बी में कितना DISPLACEMENT हुआ, फिर से सुन लो, DISPLACEMENT कितना हुआ। तो कर सकते हो, पॉज करके अटेम्प्ट लो। देखो देखो इसको करने के दो तरीके हैं, ठीक है। सबसे पहला मैथ्स का तरीका समझते हैं। मैथ्स क्या बोलता है सर, ये ए है और ये भी ए है, तो सर ये और ये मिलके अगर हम लोग इसको ज्वाइन कर देखना, गौर करना, अगर इसको ज्वाइन कर दे तो कोई दिक्कत नहीं है सर, ये ए, ये ए, ठीक है, और ये क्यूब है, क्यूब, क्यूब है बच्चा, ठीक है, परपेंडिकुलर है ये सब, ये परपेंडिकुलर, तो ये ए, ये, तो ये कितना गया रूट टू ए, ये ए रूट टू ए, ये ए, तो ये देखो तो ये लाइन इसको और इसको ज्वाइन करता है, ये पाइथागोरस थ्योरम बनाएगा क्या, तो ए बी कितना हो जाएगा, A B square is nothing but two A square plus A square, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी थ्री ए स्क्वायर, यानी कि रूट थ्री ए हो जाएगा ए बी, ठीक है। एक तो ये तरीका हो गया। सेकेंड तरीका सर इतना हम लोग को करना ही नहीं है, ए बी को हम लोग लिख देंगे वेक्टर फॉर्म में। वेक्टर पढ़ चुके हैं ना, नहीं पढ़ते तो समझ में आता मैथ्स की जरूरत है, नहीं चाहिए हमें मैथ्स, मतलब मैथ्स चाहिए तो सही बट मैथ्स पूरी तरीके से नहीं, हम लोग फिजिक्स को यूज करेंगे। फिजिक्स कैसे होगा सर, ये ए है, ये एक्स एक्सिस में है, तो what is this, A I cap, position vector लिखना है यार बी का, ओरिजिन है ये हमारा, क्या origin, this is your origin. तो ए आई कैप फिर ऊपर गया, देखो तो ऊपर में पॉजिटिव होता है यानी कि ए जे कैप, ए के डायरेक्शन में आगे बढ़ा, ए के डायरेक्शन में ऊपर गया, this is A I cap, this is A J cap, और ए अंदर गया ना। हम लोग इसको कन्वेंशन से क्या मानते हैं, बोर्ड के बाहर पॉजिटिव है तो बोर्ड के अंदर जा रहा है, बोर्ड के अंदर जा रहा है इसका मतलब ए नेगेटिव है, और गया कितना उतना ही क्योंकि क्यूब है तो ये अंदर चला गया। This is your A B vector, position vector आ गया, ए ओरिजिन था, ये बी, उसका distance आ गया, कोऑर्डिनेट्स आ गया बी का। तो अब क्या करना है यार, ए बी का मैग्नीट्यूड निकालना, what is this, root under इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी कि root under A square plus A square plus A square, कितना हो जाएगा, बोलो बोलो, रूट थ्री ए। वहां से पहुंचो यहां से पहुंचो, बात वही है। फिजिक्स से ज्यादा बेहतर था, इजी ज्यादा हो गया, बाकी मैथ्स में भी कोई बड़ी बात नहीं है। अब तो इसको निकालने का और भी तरीका था, जरूरी नहीं कि तुम यहाँ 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 पहुंचते तो ये मिलता और फिर यहां से भी वहां पहुंच चुके, ठीक है। ऐसे ऐसे करके ऐसे पहुंचो, ऐसे ऐसे और ऐसे, या फिर ऐसे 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 जो मिला इस ऐसे और ऐसे अंदर, ठीक है, ऐसे पहुंचा फिर ऐसे पहुंचा एंड देन उसको कनेक्ट किया, जहां से भी तुम पहुंचोगे बात वही आएगी, ठीक है। कान तुमको पकड़ना है, displacement वही आने वाला, ठीक है। तो या तो इस तरीके से पहुंचा या इस तरीके से, तो यहाँ हो जाता हम लोग का distance और displacement के बीच का जो भी क्लैरिटी चाहिए था हम लोग को, क्लैरिटी आई होप आपको मिल चुका होगा। हम लोगों ने इजी क्वेश्चन से देख करके सबसे टफ क्वेश्चन जो बन सकते हैं distance और displacement के बारे में वो देख लिया, ठीक है। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा लेक्चर, समझ में आया होगा। कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो तो आप मुझसे पर्सनली कॉन्टैक्ट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। कोई सजेशन हो तो भी मुझे बता सकते हो। And lectures also vectors and mathematics का प्लेलिस्ट जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है बच्चों, आप उसको देख सकते हो। एंड अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब का नीचे बटन होगा रेड कलर का, उसको ज़रूर दबाएं एंड शेयर करें एंड ऑल द बेस्ट।